हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं SSC GD, SSC GD का सेकंड शिफ्ट का पेपर है ये आपका, जो कि आपके ग्यारह दो दो हज़ार उन्नीस का है, ठीक है। ये आपका आज सेकंड शिफ्ट का पेपर हम डिस्कस करेंगे जो कि हिंदी का रहने वाला है, ठीक है। सभी हिंदी के पेपरों को हम डिस्कस करेंगे जो कि आपके क्वेश्चन पूछे गए थे SSC gd के प्रीवियस ईयर एग्जाम 2019 में, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। आपके 76 क्वेश्चन से आपकी हिंदी शुरू होती है, तो यहीं से हम शुरू करेंगे। एंड तक वीडियो को ज़रूर देखें, आपको लाभ ज़रूर मिलेगा आने वाले एग्जाम में, ठीक है। चलिए, पहला है आपका उत्थान। इसमें आपका विलोम शब्द पूछा था, तो देखिए उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा बच्चों 76 का, बिल्कुल डी ऑप्शन पतन, ठीक है। पतन इसका करेक्ट आंसर जाएगा, ठीक है। डी ऑप्शन उत्थान का पतन, ठीक है, बिल्कुल 76 डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, बिल्कुल आज प्रत्येक गांव में डैश खोले जा रहे हैं, तो क्या खोले जा रहे हैं, आपको इस डैश के स्थान पर लिखना था। तो देखिए इसका राइट आंसर जाएगा सी ऑप्शन के साथ बच्चों, ठीक है। यहाँ पे आप आज प्रत्येक गांव में विद्यालय खोले जा रहे हैं, ठीक है, तो राइट आंसर जाएगा सी के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन, ये पूछा गया था निर्माण का विलोम शब्द आपसे, तो देखिए निर्माण का शब्द आपका क्या होगा 78 का, बिल्कुल निर्माण का, बिल्कुल शानदार सी ऑप्शन, ठीक है, ध्वस्त, ध्वंस एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। निर्माण का ध्वंस एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा विलोम शब्द। चलिए अगला क्वेश्चन, ये आपका पूछा गया था बिजली का पर्यायवाची, तो इसमें से बिजली का पर्यायवाची कौन सा होगा 79 का, बिल्कुल ए ऑप्शन दामिनी, ठीक है, दामिनी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे आपका पूछा था जो देखने योग्य हो, ठीक है, वाक्य के लिए एक शब्द यहाँ से पूछा था, जो देखने योग्य हो मतलब दर्शनीय, ठीक है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, ये आपका 81 क्वेश्चन है, आत्मसम्मानी व्यक्ति का हृदय में लोभ का भाव नहीं होता है, तो यहाँ पे आपको त्रुटि आपको छांटनी थी, कहाँ पे इसमें त्रुटि है, तो देखिए 81 का राइट आंसर जाएगा बिल्कुल बी के साथ, आत्मसम्मानी व्यक्ति का, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाक्य में आपकी त्रुटि है बच्चों, ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन, छात्र जब परिश्रम के मार्ग पर चलता है तो उसे सफलता व संतुष्टि का फल मिलती है, तो देखिए यहाँ पे आपको त्रुटि ही छांटनी है, त्रुटि जहाँ पे आप इसको देख सकते हैं शब्द को, इसमें बदलाव कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा राइट आंसर, प्रस्तावित यहाँ पे लिखा है, ठीक है, तो बदल सकते हैं। तो देखिए इसके स्थान पर क्या लिख सकते हैं, 82, बिल्कुल देखिए 82 के स्थान पर फल मिलता है, ठीक है। बी ऑप्शन को यहाँ पे रख सकते हैं, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 82 का बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उस सफलता और संतुष्टि का फल मिलता है, ठीक है, मिलती ही नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, डैश बारिश हो रही है, तो रिक्त स्थान पर आपको भरना है, तो क्या हो रही है, रिमझिम, ठीक है, रिमझिम बारिश हो रही है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके लिहाज से, ठीक है, यहाँ पे आप बी ऑप्शन को रख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। देखिए जो रेखा के शब्द है यहाँ पे आप कौन सा शब्द सही से रख सकते हैं, यहाँ पे ये गलत लिखा हुआ है तो सही आपको इनमें से छांटना है। तो 84 का राइट आंसर जाएगा बच्चों डी के साथ, ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप डी ऑप्शन को रिप्लेस कर सकते हैं इसकी जगह पर, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये गद्यांश आपसे पूछे गए थे जो कि इसमें खाली स्थान दिए गए थे, तो ये आपका 85 क्वेश्चन है, ठीक है, 85 क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके स्थान पर आपको देखिए ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं, यहाँ पे आपको बनना है, यहाँ पे आपको बनना है, यहाँ पे, ठीक है, ये आपके पांच क्वेश्चन हैं इसके आधारित, ठीक है, तो पांच क्वेश्चन आपके यहाँ पे हैं। तो देखिए पहले में आपको क्या बनना है, भाग्य परिवर्तन के लिए परिश्रम ही एक सहारा है, तो ए ऑप्शन में आपका डी ऑप्शन आपका बढ़ जाएगा, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, 85 का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब 86 का आपको देखना है, यहाँ पे 86 आ गया ये क्वेश्चन आपका, तो यहाँ पे क्या आएगा, केवल इच्छाओं द्वारा वांछित फल की नींद, ठीक है, नींद यहाँ पे आ जाएगा, नींद एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, असंभव है। चलिए अगला क्वेश्चन, अब यहाँ पे देखेंगे हम 87 वा, ठीक है, 87, तो 87 में क्या होगा, असंभव है यदि व्यक्ति दिन में सपने देखता रहे और समुद्र के किनारे हाथ पर हाथ रखे, ठीक है, तो ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरे स्थान पर आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन, अब यहाँ पे चौथे में क्या बढ़ा जाएगा, चौथे में परिश्रम ही सफलता की कुंजी है, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, परिश्रम ही सफलता की कुंजी है, पढ़ने से ही पता चल जाता है बच्चों, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन, अगला इसमें देखिए 90 आ गया, ठीक है, 90 इसमें आ जाएगा। तो देखिए इसका क्या होगा, यह मनुष्य की स्वावलंबी और उपेक्षता उपेक्षित उपेक्षित बनाती है, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवें में, ठीक है। तो ये आपके हो गए पूरे के पूरे पांच क्वेश्चन यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन 90 आपका आ गया। अच्छा बच्चों ये जो है आपका यहाँ पे जो बढ़ेगा स्वाभिमानी, ठीक है, स्वाभिमानी होगा बच्चों, ठीक है, यहाँ पे स्वाभिमानी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, यह मनुष्य को स्वाभिमानी बनाता है, ठीक है, पांचवें में आपका रिप्लेस होगा सी के साथ, ठीक है। चलिए ध्यान कर लेना, ठीक है। युवक की किसी देश को भक्ति का आधार होते हैं, बताइए इसमें त्रुटि आपको छांटना है, युवक ही किसी देश को शक्ति का आधार होता है, तो देखिए इसका राइट आंसर 90 का बिल्कुल डी के साथ जाएगा, किसी देश को, ठीक है, किसी देश को, यहाँ पे ये त्रुटि है, ठीक है, यहाँ पे का लिखा हुआ है, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया।
अगला है आपका सूर्य उदय के डैश में भी जाग जाता हूँ, तो इसका राइट आंसर जाएगा बिल्कुल 91 का ए के साथ, ठीक है, ए के साथ जाएगा। सूर्योदय के साथ मैं भी जाग जाता हूँ, ठीक है, साथ यहाँ पे आ जाएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है रात में घूमने वाला, तो यहाँ पे आपको बताना है इसका एक वाक्य आप वाक्य आपको दे रखा है, एक शब्द आपको बताना है। तो रात में घूमने वाले को क्या कहेंगे 92 का, बिल्कुल निशाचर, ठीक है, निशाचर इसका करेक्ट आंसर हो गया, सी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने अगुंतक, देखिए अगुंतक का आपका पर्यायवाची आपसे पूछा है 93 का, तो 93 का राइट आंसर किसके साथ जाएगा, बिल्कुल सी ऑप्शन के साथ, अतिथि, ठीक है, अतिथि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, अतिथि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, इतने वर्ष के उपरांत मिलने पर हम बहुत खुश हुए, तो यहाँ पे आपको त्रुटि इनमें से छांटनी है, कहाँ पे इसमें त्रुटि है 94 का, तो देखिए इसका राइट आंसर जाएगा ए के साथ, इतने वर्षों के उपरांत, ठीक है, तो यहाँ पे इसमें त्रुटि है, ठीक है बच्चों, तो ये ऑप्शन इसके लिहाज से ठीक हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन, घोड़ा डैश रहा है, तो घोड़ा क्या कर रहा है, हिन हिना रहा है, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे हम ए ऑप्शन रख सकते हैं, तो इसके लिहाज से ए ऑप्शन करेक्ट हो गया, घोड़ा हिन हिना रहा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन 96 सही वर्तनी आपको बतानी है, आजन में यहाँ पे लिखा हुआ है, तो 96 में कौन सा सही लिखा हुआ है आपको बताना है। तो देखिए सी ऑप्शन में जो लिखा हुआ है अजन्म, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, ये आपका सही वर्तनी है। चलिए अगला क्वेश्चन, बच्ची बारिश में नहा रहा है, तो यहाँ पे आपको रिप्लेस करना है इससे, कौन सा इसमें रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, ये आपका गलत लिखा हुआ है, तो सही इसमें कौन सा होगा 97 का, बिल्कुल ए ऑप्शन, ठीक है, बच्चा बारिश में नहा रहा है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे बारिश लिखा है, यहाँ पे बारिशें लिखा हुआ है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। चलिए ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। सही वर्तनी आपको यहाँ पे छांटनी है, सर्वभक्षी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो सही वर्तनी आपको इनमें से छांटनी है सर्वभक्षी की। तो देखिए इसका 98 का राइट आंसर जाएगा बी ऑप्शन के साथ, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है आपका सही लिखा हुआ है सर्वभक्षी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे आपको अंगूठा दिखाना है, यहाँ पे मुहावरा आपसे पूछा है, इसका अर्थ आपको बताना है। तो अंगूठा दिखाना मतलब मौके पर मना कर देना, ठीक है, बिल्कुल बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 99 का बच्चों, ठीक है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, इसमें भी आपका मुहावरा पूछा है, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल अपना प्रशंसा स्वयं करना, बी सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, अपनी प्रशंसा स्वयं करना, ठीक है। तो देखिए बच्चों ये थे आपके जो क्वेश्चन ग्यारह दो 2019 में पूछे गए हिंदी के क्वेश्चन थे बच्चों ये, ठीक है। SSC GD exam में ये पूछे गए थे हिंदी की सेकंड शिफ्ट में, ठीक है। ये सेकंड शिफ्ट का पेपर है जो कि हिंदी का है, ठीक है। तो ऐसे ही इस सीरीज़ को आप रेगुलर लेने के लिए बच्चों आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए, क्योंकि ये आपको वीडियो ज़रूर मिलेंगी और टाइम पर टाइम पर आपको ये मिलती रहेंगी और पूरे क्वेश्चन जो है आपके पूरे जो सेट हैं हम इनको कवर कराएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।